Hello students, welcome back to my channel. कैसे हो आप सब? उम्मीद करती हूँ बेटा सभी अच्छे होंगे और अपना ख्याल भी रख रहे होंगे। तो बेटा आज हम करने जा रहे हैं अपनी वर्कशीट नंबर 51, ठीक है, सिक्स टू एट्थ क्लास के बच्चों के लिए बेटा, और आपकी 2 तारीख की ये वर्कशीट है, ठीक है, इंग्लिश मीडियम के बच्चों के लिए, ठीक है, हिंदी मीडियम के लिए बेटा अलग से बनी हुई है वीडियो, तो आप उसको देख लेना, ओके। और आज किस सब्जेक्ट पे आई है बेटा? आपकी आई है एसएसटी, ठीक है, सोशल साइंस से रिलेटेड आपकी ये वर्कशीट आई है सब्जेक्ट से। तो मेरे से बच्चे पूछते हैं इसलिए मैं आपको बता दूं। और दूसरी बात जो बच्चे पूछते बेटा, वो पूछते रहते हैं कि मैम ये वाली वीडियो भेज दो, ये वाली वीडियो भेज दो। तो बेटा आप चैनल पर चेक किया करो, मैं चैनल पर डाली हुई होती है, ठीक है। अब चलिए स्टार्ट करते हैं। तो आज हम क्या करेंगे, आज हम जानेंगे नो योर हेरिटेज, ठीक है, जो हमारी धरोहर है, ऐतिहासिक जो स्थल है उनके बारे में जानेंगे, ठीक है, जो तुम डायग्राम में भी देख रहे हो। तो फर्स्ट जो है बेटा वो क्या है, कुतुब मीनार, ठीक है। तो जो ये डायग्राम में दिख रही है कुतुब मीनार, आप में से बहुत से बच्चे जो होंगे बेटा वो जा भी चुके होंगे कुतुब मीनार पर, आप देख भी चुके होंगे उससे सामने से, और जो नहीं गए हैं तो वो यहाँ से देखो बेटा क्या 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 होता है इसके अंदर। It is a 5 storey monument, ठीक है। तो ये क्या है, 5 मंजिला इमारत है। देखो 1 मंजिल, 2 मंजिल, 3 मंजिल, 4 मंजिल और 5 मंजिल, ठीक है। तो ये 5 मंजिला इमारत है, बिल्ड बाय कुतुबुद्दीन ऐबक। और इसको बनाया किसने बेटा, कुतुबुद्दीन ऐबक ने बनवाया है। कब, 1193, ठीक है, 1193 में इसको बनवाया था, ओके। हाउएवर यानी कि परंतु, he could construct only the basement, लेकिन जो कुतुबुद्दीन ऐबक था बेटा उसने सिर्फ इसका आधार बनवाया था, ठीक है, बेसमेंट बनवाया था। जैसे कि आप कहो कि नीचे की जो नींव थी सिर्फ वही बनवाई थी उसने, कुतुबुद्दीन ऐबक ने, ठीक है। 3 storey made of red stone, red sandstone were constructed by his successor Iltutmish, ठीक है। तो बेटा जो ये 3 मंजिल है, 1 2 और ये 3, ठीक है, ये तुम 3 तुम देख रहे होंगे एक जैसी। तो ये जो मंजिलें हैं 3, ये किसके द्वारा बनवाई गई थी बेटा, इल्तुतमिश के द्वारा बनवाई गई थी, जो क्या था उसका उत्तराधिकारी था या उसके बाद जो आया था, ठीक है। और किसके द्वारा बेटा, रेड सैंडस्टोन, ठीक है, इसको बलुआ पत्थर बोलते हैं, लाल रंग का, तो उसके द्वारा ये बनवाई गए थे ये तीनों मंजिलें, ठीक है। अब तुम देख रहे होंगे इसके ऊपर तो 2 मंजिलें और है। तो while last 2 storey were made of marble, ठीक है। तो जो 2 मंजिलें हैं ऊपर की, ये वाली और ये वाली, are made up of marble, ठीक है। तो ये संगमरमर की एंड सैंडस्टोन यानी कि बलुआ जो पत्थर है उसकी, इन दोनों की हेल्प से बनाई गई है। तुम यहाँ देख रहे होंगे बेटा ये वाइट वाइट तुम्हें दिख रहा है ये पार्ट, ठीक है। तो ये क्या है, संगमरमर, ओके। और जो लाल रंग का दिख रहा है वो क्या है, बलुआ पत्थर, ठीक है। एंड कंप्लीटेड बाय, और किसके द्वारा बनवाई गई थी ये लास्ट की 2 बेटा, completed by the Firoz Shah Tughlaq, ठीक है। तो ये फिरोज शाह तुगलक के द्वारा कंप्लीट की गई थी। तो कोई पूछे शुरुआत किसने की थी, तो कुतुबुद्दीन ऐबक ने की थी। लेकिन जो 3 मंजिल है वो किसने बनवाई थी, इल्तुतमिश ने बनवाई थी, ठीक है। लेकिन इसको कंप्लीट किसने करवाया था, पूरी किसने निर्माण करवाया था इसका, फिरोज शाह तुगलक ने करवाया था, ठीक है। और ये कितनी मीटर हाइट है बेटा इसकी, 73 मीटर ऊंची है, ठीक है, 73 मीटर इसकी ऊंचाई है, ओके।
अब बेटा जो नेक्स्ट है हमारा वो क्या है, देखने से ही पता चल रहा है रेड फोर्ट, ठीक है। तो आज हम इसके बारे में भी जानेंगे रेड फोर्ट क्या है। तो रेड फोर्ट जो है बेटा it was constructed between the May 1639, ठीक है। तो ये कब कंस्ट्रक्ट किया गया था बेटा? ये कंस्ट्रक्ट किया गया था सोलह सौ उनतालीस में, ठीक है, एंड अप्रैल 1648। तो इसके बीच में कंस्ट्रक्ट किया गया था किसके द्वारा? बाय मुगल एम्परर, ठीक है। तो मुगल एम्परर के द्वारा ये कंस्ट्रक्ट किया गया था, जिसका क्या नाम था? शाहजहाँ, ठीक है। और ये शाहजहाँ ने बेटा किसका निर्माण कराया था? एक और का निर्माण कराया था, तो उसका आप मुझे बताओगे, ठीक है, अगर किसी को पता है तो। Okay, when he decide to shift his capital from Agra to Delhi, तो इसने इसका निर्माण कब कराया? जब उसने अपनी राजधानी, ठीक है, जब मुगल सम्राट थे या मुगल का साम्राज्य था बेटा, उस टाइम पर जब उसने अपनी आगरा से अपनी राजधानी को दिल्ली में शिफ्ट करने की सोची, तो तब उसने वहाँ पर रहने के लिए अपने क्या बनवाया? एक लाल किला बनवाया, ठीक है, इस तरीके से कह सकते हो। फिर made up of red sandstone, और ये किसका बना हुआ है बेटा? आप देख रहे हो लाल रंग का है, तो लाल बलुआ पत्थर से बना हुआ है। और कहाँ पर? On bank of Yamuna river, ठीक है, तो ये यमुना के किनारे पर बना हुआ है, ठीक है। Architecture design is credited to the Ustad Ahmad Lahori, ठीक है, या लाहौरी। तो जो बेटा इसका आर्किटेक्चर है या इसका जो डिजाइन है, जिस तरीके का ये बनाया गया है, तो इसका जो श्रेय है सारा वो किसको जाता है? उस्ताद अहमद लाहौरी को जाता है, ठीक है। उसने इसका ये डिजाइन बनाया था कि इस तरीके से हमें ये बनाना है, ठीक है। तो ये था बेटा लाल किला। अब नेक्स्ट क्या है बेटा कि नेक्स्ट है हमारा इंडिया गेट, ठीक है। यहाँ पर भी आप हो सकता है जा चुके हों। It is a war memorial, तो बेटा ये क्या है? एक वॉर मेमोरियल है। वॉर मेमोरियल मतलब युद्ध स्मारक है, ठीक है। तो एक युद्ध से रिलेटेड स्मारक है जब इसको बनाया गया था in the honour of soldiers of British Indian army, ठीक है। तो ये किसके ऑनर में बेटा? तो in the honour of the soldiers of British British Indian army, ठीक है। जो हमारी ब्रिटिश इंडियन आर्मी थी उस टाइम पर, तो उनके याद में, ठीक है, हु डाइड बिटवीन 1914 से लेकर 1921 इंक्लूडिंग फर्स्ट वर्ल्ड वॉर, ठीक है। तो क्या हुआ था बेटा, जब फर्स्ट वर्ल्ड वॉर हुई थी उस टाइम पर इंडियन ब्रिटिश वॉर के जो मतलब कि हमारे सोल्जर्स थे वो इसमें शहीद हुए थे, ठीक है। तो उनकी याद में ये वाला जो स्मारक है, युद्ध स्मारक इंडिया गेट बनाया गया था, ठीक है। अब it was inaugurated by the Lord Irwin, और इसको इनोग्रेट किसने किया था बेटा? लॉर्ड इरविन ने किया था, ठीक है। ये इन सब के बारे में बेटा आप डिटेल में जानोगे जब आप बड़ी क्लासेज में चले जाओगे। एट्थ में भी पढ़ने वाले थे लेकिन ये सिचुएशन ऐसी हो गई, एट्थ में, नाइन्थ में, टेंथ में, इन सब में आप इन टॉपिक को पढ़ोगे डिटेल में, ठीक है। और कब इनोग्रेट किया था, मतलब इसका उद्घाटन कब किया था? 12 फरवरी को 1931 में इसका उद्घाटन किया गया था, ठीक है। अब एक और बात बेटा, इसमें तुमने देखा होगा अगर तुम घूमने गए होंगे तो इसके बीच में एक मतलब कि एक जव, अमर जवान ज्योति है जो वो जलती रहती है, ठीक है। तो since 1971 Amar Jawan Jyoti is always lit in the memory of unknown martyred soldier of India, ठीक है। तो 1971 से ही, ठीक है, उस टाइम पर बेटा क्या हुआ था, इंडिया पाकिस्तान का जो युद्ध हुआ था, ठीक है, एक कह सकते हो कॉन्फ्लिक्ट हुआ था, संघर्ष हुआ था उनके बीच में।
जिसमें क्या होता, बहुत सारे जवान जो है हमारे शहीद हो गए थे जिनका पता भी नहीं है, अज्ञात, मतलब कि एक कह सकते हो आधों का तो पता भी नहीं है, इतने जवान जो है शहीद हो गए थे। तो अमर जवान ज्योति इज़ ऑलवेज, तो मतलब कि अमर जवान ज्योति जो है वो हमेशा उनकी याद में प्रज्वलित रहती है, ठीक है। लिट माने जलना या प्रज्वलित होना, ओके। किसकी मैं याद में, in the memory of unknown martyred soldiers of India, ठीक है। तो जो हमारे अननोन मतलब कि शहीद थे जवान, उनकी याद में ये बनाई जाती है, जलाई जाती है, ठीक है, ओके। और ये जलती रहती है चौबीसों घंटे दिन रात हमेशा, जब से 1971 से ही जलती आ रही है, ओके। तो ये थे बेटा आज के हमारे जो तीन थे। अब इसके कुछ क्वेश्चंस कर लेते हैं जो कि कैसे हैं।
तो बेटा फर्स्ट क्वेश्चन क्या लिखोगे? फर्स्ट क्वेश्चन है आपका describe the importance of Red Fort in our own word, ठीक है। तो तुम्हें अपने शब्दों में रेड फोर्ट के बारे में बताना है, ठीक है, लाल किले के बारे में कि क्या महत्व है इसका, ओके। तो बेटा आप सिक्स्थ में हो तो अपने अकॉर्डिंग पॉइंट्स लिख लेना, मैं मैंने काफ़ी सारे पॉइंट्स लिखे हैं। सेवन्थ में हो तो तीन चार लिख लेना और एट्थ में हो तो बेटा कंप्लीट करना, ओके। अपने अकॉर्डिंग वैसे तो सभी कर लोगे, इतने ईजी मैंने लिखे हैं, ठीक है। तो फर्स्ट क्या है, Red Fort is a constructed by the Mughal emperor, ठीक है। तो मुगल एम्परर के द्वारा ये कंस्ट्रक्ट किया गया था, बनाया गया था, और वो कौन था बेटा, Shahjahan. When he decide to shift his capital, जब उसने क्या किया था, डिसाइड किया था अपनी कैपिटल यानी कि राजधानी को शिफ्ट करने का फ्रॉम आगरा से दिल्ली, ठीक है। अब since its wall are walls are यानी कि उसकी जो दीवारें हैं, क्योंकि वो किसकी बनी हुई हैं, made up of red red sandstone, that's why मतलब कि इसलिए it is known as the Red Fort, इसलिए उसको लाल किला कहा जाता है, ठीक है। अब it is the largest fort या मोनूमेंट, ठीक है। और ये बेटा क्या है, सबसे बड़ा और लार्जेस्ट है, ठीक है, ऐतिहासिक स्थल है या किला है इन दिल्ली, दिल्ली में, ठीक है। And most popular tourist destination, और ये बेटा क्या है, प्रसिद्ध एक पर्यटक स्थल भी है, जहाँ पर क्या होता है, thousand of visitor comes here to see, ठीक है, जिसको देखने के लिए डिफरेंट डिफरेंट कंट्रीज से, from different countries in the world से क्या होते हैं, लोग आते हैं, okay. And in 2007 it is selected as the world heritage site by the UNESCO, और बेटा 2007 में इसको वर्ल्ड हेरिटेज साइट के तौर पर सिलेक्ट किया गया था। अब ये क्या होती है बेटा कि वर्ल्ड अब ये क्या होती है बेटा वर्ल्ड हेरिटेज साइट, तो वर्ल्ड हेरिटेज साइट जो होती हैं, जो एक यूनेस्को ऑर्गेनाइजेशन है, ठीक है, वो क्या करती है, पूरे वर्ल्ड में क्या करती है, घूमती है और ये देखती है कि कौन सी एक ऐसी मतलब कि ऐतिहासिक मोनूमेंट्स है जिनको हमें, जिनके रख रखाव की हमें ज़रूरत है या उन्हें हमें संभाल कर रखना है, ठीक है। तो उनको धरोहर बोला जाता है, तो हेरिटेज का मतलब है धरोहर, ठीक है। अब every year on our Independence Day on 15 August our prime minister host, ठीक है, तो हर साल अपने स्वतंत्रता दिवस पर यानी कि 15 अगस्त को होता है, तो हमारे जो प्रधानमंत्री होते हैं our prime minister host मतलब नेशनल फ्लैग, ठीक है, होस्ट दी नेशनल फ्लैग यानी कि फहराते हैं वो क्या, नेशनल फ्लैग को, राष्ट्रीय ध्वज को एट दी रेड फोर्ट पर, okay. And addresses the whole nation from its rampart, okay. और क्या करते हैं बेटा, पूरे देश को संबोधित करते हैं कहाँ से, इसकी प्राचीर से, ठीक है, किसकी, लाल किले की। तो रैम्पर्ट माने क्या होता है बेटा, प्राचीर। ओके, अब थर्ड क्वेश्चन क्या है, सेकंड क्वेश्चन क्या है बेटा कि describe the significance of Amar Jawan Jyoti. तो Amar Jawan Jyoti is constructed after the Indo Pakistan war of 1971। तो अमर जवान ज्योति जो है बेटा उसको, उसका निर्माण कब किया गया, उसको बनाया गया, उसको प्रज्वलित कब किया गया, जब इंडो पाकिस्तान यानी कि इंडिया पाकिस्तान के बीच में एक संघर्ष हुआ था, कॉन्फ्लिक्ट हुआ था, वॉर हुआ था, ठीक है, 1971 में। और उसके बाद फिर इसका निर्माण हुआ था किस लिए, in the commemoration of the dead and unknown soldiers, ठीक है। तो जो हमारे डेड सोल्जर्स हैं, मतलब कि जो शहीद हो गए थे या अज्ञात थे जिनका पता नहीं चला, उन सभी की याद में, ठीक है, जिन्होंने क्या किया, who lost their lives in the conflict, जिन्होंने क्या किया था बेटा, अपनी जान गंवा दी थी इस संघर्ष के अंदर, ठीक है। And it is always lit, यानी कि और क्या होता है बेटा, ये हमेशा प्रज्वलित होती है, लिट माने प्रज्वलित होना, ड्यूरिंग डे एंड नाइट, मतलब कि दिन हो चाहे रात हो, twenty four hours, twenty four, twenty four and seven hours, मतलब कि चौबीसों घंटे हर हफ्ते, ठीक है, सातों दिन कॉन्टिन्यूसली ये क्या होती है, जलती है या प्रज्वलित होती है in the arc of arc, ठीक है, A R C, arch of India Gate, यानी कि ये इंडिया गेट के मतलब कि बीच में तुमने देखा होगा बेटा, वहाँ पर ये जलती है और ये जलती रहती है हमेशा, किस लिए, टू कोमेमोरेट्स दी दी सोल्जर्स, ठीक है, इसीलिए इसको क्या बोला जाता है, therefore it is called the Amar Jawan Jyoti. क्यों, क्योंकि अमर मतलब बेटा ये चौबीसों घंटे लगातार जलती रहती है, कभी बुझती नहीं है, तो ये अमर है, ठीक है। और जवान मतलब कि जवानों की शहीद, जवान जो शहीद हुए थे उनकी याद में ये जलाई जाती है और ज्योति जलाई जाती है, इसलिए इसका नाम है अमर जवान ज्योति, ठीक है। अब बेटा जो थर्ड क्वेश्चन है वो क्या है, describe the material used in the construction of the Qutub Minar. तो कुतुब मीनार की कंस्ट्रक्शन में कौन कौन से मटेरियल का यूज हुआ था, तो क्या हुआ था बेटा, the first three storey are made up of red sandstone, ठीक है, जो तो फर्स्ट थ्री जो मंजिल थी वो मतलब कि लाल बलुआ पत्थर की बनी थी, ठीक है। And the other two storey यानी कि टू मंजिलें किसकी बनी थी बेटा, are made up of the marble and sandstone, ठीक है, सफ़ेद रंग संगमरमर का जो पत्थर था उससे और बलुआ पत्थर से मिलकर बनाई गई थी, ठीक है। अब जो फोर्थ क्वेश्चन है बेटा वो क्या है, on which historical monument you would like to visit on school picnic after the end of this pandemic. अब बेटा आप कौन से ऐतिहासिक स्थल पर घूमना पसंद करोगे, जाना पसंद करोगे अपने स्कूल पिकनिक के तौर पर जब ये जो महामारी चली हुई है ये समाप्त हो जाएगी, तो किस पर जाना पसंद करोगे। मैंने यहाँ पर आपको आइडिया दिया कैसे लिख सकते हो, ठीक है, आप अपने पसंद के पे लिख सकते हो। I would like to visit मतलब कि मैं चाहूँगा घूमना Red Fort, Qutub Minar and India Gate, ठीक है, मैंने तीनों लिख दिए, आप इसके अलावा भी लिख सकते हो या जिसमें से एक पे भी जाना चाहते हो वो भी लिख सकते हो, ओके। तो ये आपकी बेटा आज की वर्कशीट थी, उम्मीद करती हूँ आपको अच्छे से समझ आ गई होगी। अगर कोई डाउट रहा हो तो मेरे से कमेंट बॉक्स में पूछ लेना, ठीक है। इस वीडियो में बेटा इतने, अपना नेक्स्ट टॉपिक हम अपनी नेक्स्ट वीडियो में करेंगे। तब तक के लिए ऐसे ही हंसते रहिए, मुस्कुराते रहिए, पढ़ते रहिए और आगे बढ़ते रहिए। Thank you.